प्राइस जब लोअर लो बना रहा होता है उसी दौरान अगर RSI indicator higher low बना देता है तो हम कहते हैं यहाँ RSI bullish divergence create हुआ है। अब प्राइस यहाँ से ऊपर जाने का चांस है, क्योंकि ये RSI bullish divergence से हमें पता चल रहा है भले ही प्राइस अभी भी लोअर लो बना रहा है बट यहाँ RSI ने स्ट्रेंथ दिखा दिया, मतलब प्राइस जिस मोमेंटम से नीचे गिर रहा था अभी उसमें स्लो डाउन आ रहा है। तो हम कह सकते हैं यहाँ बायर्स धीरे-धीरे एक्टिव हो रहा है और इसीलिए RSI bullish divergence को देखने के बाद हम प्राइस यहाँ से रिवर्स करके ऊपर जा सकता है इसका अंदाजा लगा लेते हैं और इस एरिया में बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढते रहते हैं। तो बेसिकली बुलिश RSI divergence हमें ट्रेंड रिवर्सल का इंडिकेशन देता है और इसी बुलिश डाइवर्जेंस का और एक एडवांस लेवल है जिसे RSI hidden bullish divergence कहा जाता है। इस इंडिकेटर के बारे में बहुत कम ट्रेडर्स जानते हैं बट ये बहुत ही इफेक्टिव है। एक बार अगर आप इसे सीख लिया तो आपका ट्रेडिंग एडवांस लेवल की ओर एक स्टेप आगे बढ़ जाएगा। तो इसका फॉर्मेशन को पहले हम समझ लेते हैं। इसमें प्राइस लगातार जब हायर लो बना रहा होता है, मतलब अप ट्रेंड में जा रहा होता है, तो हम हर एक थ्रोबैक में बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढते हैं। बट अगर अप ट्रेंड बहुत ही स्ट्रांग है तो हमें एक अच्छा थ्रोबैक देखने को मिलता ही नहीं है। उससे पहले प्राइस फिर से अपने अप ट्रेंड को कंटिन्यू करने लगता है। तो प्राइस अगर स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में जाना शुरू कर दिया है तो वहाँ हमें सिर्फ प्राइस एक्शन से एक अच्छा बाइंग सिग्नल मिलता नहीं है। यह आपको हेल्प करेगा RSI hidden bullish divergence. Chart के नीचे आपको 14 पीरियड्स RSI प्लॉट कर लेना है। प्राइस जब हायर लो बना रहा है, अगर उस टाइम RSI लोअर लो बना देता है तो ये बन गया आपके लिए RSI hidden bullish divergence और ये चीज हमें इंडिकेट करता है कि प्राइस यहाँ से अभी ऊपर जाएगा। और ऐसा क्यों है उसका साइकोलॉजी को एक बार समझ लेते हैं। देखिए, प्राइस जब स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में रहता है तो वहां प्राइस को बायर्स कंट्रोल कर रहा होता है, लेकिन बीच-बीच में बायर्स के द्वारा प्रॉफिट बुकिंग के कारण सेलिंग प्रेशर थोड़ा ज़्यादा आ जाता है और हमें थ्रोबैक देखने को मिलता है। लेकिन अगर ट्रेंड बहुत स्ट्रांग है तो ये थ्रोबैक हमारे एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग नहीं होता है। उससे पहले ही बायर्स फिर से एक्टिव होके प्राइस को अपने स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में कंटिन्यू करने लग जाते हैं। बट थ्रोबैक के टाइम अगर RSI लोअर लो बना देता है, मतलब प्राइस जिस स्पीड से प्रीवियस लो बनाते टाइम नीचे गिरा था उससे ज़्यादा तेजी से अभी नीचे गिर रहा है। और क्योंकि प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग प्राइस अभी भी एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ही है, तो इस तरह का स्ट्रॉन्ग नीचे गिरने का अपॉर्चुनिटी को बायर्स जो वेट कर रहा है एक अच्छा बाइंग एरिया का, वो मिस नहीं करेगा। बहुत ही जल्दी यहाँ एग्रेसिव बाय करने के लिए आ जाएगा और प्राइस फिर से अपने स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड को कंटिन्यू करने लग जाएगा। तो ऐसे ही हिडन बुलिश डाइवर्जेंस काम करता है।
रेगुलर बुलिश डाइवर्जेंस हमें ट्रेंड रिवर्सल के टाइम ट्रेड लेने में हेल्प करता है और हिडन बुलिश डाइवर्जेंस हमें स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ट्रेड लेने में हेल्प करता है। अभी हम हिडन बुलिश डाइवर्जेंस को प्रैक्टिकल समझने के लिए रियल चार्ट में इसे देखेंगे, लेकिन चार्ट में जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये हिडन बुलिश डाइवर्जेंस सभी टाइम फ्रेम में काम करता है, बट मैं पर्सनली स्विंग ट्रेडिंग के लिए इसे one day time frame chart के ऊपर देखता हूं और इंट्राडे के लिए 15 मिनट या 5 मिनट चार्ट के ऊपर देखता हूं। बट सभी टाइम फ्रेम चार्ट के ऊपर जो RSI का सेटिंग है वो 14 पीरियड्स ही रहेगा, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। तो चलिए अभी हम रियल चार्ट की ओर आगे बढ़ते हैं। अभी आपके सामने टाटा मोटर्स का one day time frame chart open है। ये जो लेटेस्ट कैंडल है ये 20 दिसंबर 2023 का है। यहाँ प्राइस अप ट्रेंड में जाते हुए अभी थ्रोबैक कर रहा है। नेक्स्ट कैंडल एक बुलिश कैंडल बन गया, तो चार्ट के ऊपर हमें एक हायर लो पॉइंट मिल गया। प्राइस में हमें यहाँ हायर लो बनते हुए दिख रहा है, बट 14 पीरियड्स RSI ने लोअर लो बना दिया, तो यहाँ हिडन बुलिश डाइवर्जेंस क्रिएट हो रहा है। मतलब यहाँ बाय करने का टाइम आ चुका है। बट एक चीज याद रखना, हिडन बुलिश डाइवर्जेंस कभी भी एंट्री पॉइंट को डिफाइन नहीं करता है, ये सिर्फ बाइंग एरिया तक प्राइस पहुंच चुका है इसे डिफाइन करता है। एंट्री पॉइंट डिसाइड करने के लिए आपको रिसेंट प्राइस एक्शन को पढ़ना है। यहाँ पे क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग कैंडल बन गया है तो एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कंट्रोल कैंडल इसके 50% के ऊपर क्लोज करना होगा। अभी हमें एंट्री के लिए और प्राइस एक्शन का वेट करना है। नेक्स्ट कैंडल 50% के ऊपर आके क्लोज कर गया, बट ये इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है, इसका अपर शैडो थोड़ा बड़ा दिख रहा है। अभी जिस भी कैंडल ने इसका हाई को क्रॉस करेगा उसी टाइम हमें एंट्री ले लेना है। नेक्स्ट कैंडल ने ही ये हाई को क्रॉस कर गया, जैसे ही क्रॉस किया उसी टाइम एंट्री हो गया। इसके बाद आप देखोगे प्राइस बहुत ही स्ट्रांग ऊपर चला गया। अभी इसी चार्ट इतना ऊपर आने के बाद फिर से यहाँ एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस क्रिएट किया है। यहाँ भी अभी का प्राइस एक्शन से एक स्ट्रॉन्ग एंट्री पॉइंट नहीं मिल रहा है, हमें और वेट करना है। नेक्स्ट कैंडल ही एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल बना देता है। इसके बाद आप देखोगे प्राइस फिर से एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस क्रिएट किया है, तो यहाँ पोजीशन को और इंक्रीज करने का मौका हमें मिल रहा है और रिसेंट प्राइस एक्शन से ये एक सही एंट्री भी यहाँ दिखाई दे रहा है। उसके बाद आप देखोगे प्राइस बहुत ही फास्ट ऊपर गया है। आगे जाके प्राइस जब स्ट्रॉन्ग थ्रोबैक किया तो आप प्राइस में ये दो मेजर पॉइंट को कनेक्ट करोगे एंड RSI लोअर लो को कनेक्ट करोगे तो आपको एक हिडन बुलिश डाइवर्जेंस यहाँ देखने को मिल जाएगा और प्राइस एक्शन के अकॉर्डिंग यहाँ आपको बाय एंट्री पॉइंट मिल गया। और क्योंकि इस कैंडल में एक स्ट्रॉन्ग सेलिंग प्रेशर आया हुआ है तो आप टारगेट इस एरिया तक ही रखोगे। तो ऐसे ही हिडन बुलिश डाइवर्जेंस मेथड से आप स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में बाय अपॉर्चुनिटी ढूंढ पाओगे।
इसे सीखने के बाद अभी आप इसे चार्ट में ढूंढने की कोशिश कीजिए, आप खुद देख पाओगे ये कितना अच्छा काम कर रहा है चार्ट के ऊपर। अगर आपको किसी भी चार्ट में ये मिल रहा है तो कमेंट सेक्शन में उस स्टॉक का नाम, चार्ट टाइम फ्रेम और डेट जरूर लिख देना। इससे जितने भी लोग ये वीडियो देख के कंसेप्ट को डीप समझने की कोशिश करेगा उनको थोड़ा हेल्प हो जाएगा। और ऐसे ही एक दूसरे का कमेंट किया हुआ चार्ट को देख के बहुत ही कम समय के अंदर सबको ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट प्रैक्टिस करने का मौका मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कोई कंसेप्ट के साथ।